स्वागत है बच्चों, हम लोग फिर से आ गए हैं KRJ ज्ञान प्रवाह में, physics क्लास में, तिवारी सर के क्लास में। हम लोग जैसा कि बात किए थे, हम लोग मैथमेटिकल टूल्स का सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। मैथमेटिकल टूल्स मतलब कि एक ऐसा टूल, एक ऐसा औजार, एक ऐसा अस्त्र शस्त्र जिससे, जिसका यूज़ करते हुए हम लोग अगला दो साल physics के साथ रहने वाले हैं, physics के साथ खेलने वाले हैं, physics के साथ मोहब्बत करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हम लोग को इसके बारे में ऊपर ऊपर जानकारी होना चाहिए कि ये क्या है, क्यों है और कैसे है। तो कुछ आंसर हम लोग लास्ट क्लास, लास्ट के लेक्चर में देख चुके हैं, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नए नए तरह का वीडियो आने वाला है, मज़ा आने वाला है। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ये तीनों करना है, और comment अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर कीजिएगा। आपके comment के अनुसार ही हम लोग अगला वीडियो लाएंगे, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे थे मैथमेटिकल टूल्स, जिसमें पहला जो आज है कुछ physics का ऐसा सिंबल्स के बारे में हम लोग जानेंगे जो कि अगला दो साल हम लोग लगातार यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी आपके पास अगर एक जगह कलेक्शन किया हुआ रहेगा तो आप लोग को याद रहेगा, सुना हुआ रहेगा, तो उस समय अचानक से ऐसा नहीं लगेगा कि सर ये पहली बार आया है। हम लोग देंगे अच्छा ये तो हम लोग पहले से जानते हैं, हम लोग पहले तिवारी सर का क्लास में ये देख चुके हैं कि इसको क्या बोलते हैं। तो उसी में हम लोग क्या बोले थे कि physics जो है वो सबसे पहले कहाँ से आया था, तो ग्रीक वर्ड था मेरे पास, वहाँ से आया हुआ था। तो उसी तरह हम यानी कि हम लोग को क्या पता चलता है physics पहले कहाँ से आया है, ग्रीक से आया। तो उसी में जो सिंबल्स है वो ग्रीक लेटर होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रीक लेटर। जैसे आप लोग यूज़ करते हैं थीटा का, फाई का, टॉर का, टॉ का, ये सिग्मा का, ये सब यूज यूज़ करते हैं, अल्फा, बीटा, गामा, ये सारा का सारा ग्रीक वर्ड है। तो क्या क्या हम लोग यूज़ करने वाले हैं, हम लोग उस पर बात करते हैं। यानी कि हम लोग बात करेंगे physics का सिंबल पे, कौन कौन सा सिंबल हम लोग यूज़ करने वाले हैं। ये सारा सिंबल जो है वो ग्रीक अल्फ़ाबेट से आया हुआ है, इंग्लिश का अल्फ़ाबेट नहीं होता, ये ग्रीक अल्फ़ाबेट है। तो ग्रीक अल्फ़ाबेट में सबसे पहले जो हम लोग नॉर्मल जो यूज़ करते हैं ये इतना का लिस्ट है। हम अभी प्रोनाउंसिएशन भी कर देंगे और बता देंगे कि किसको क्या बोलते हैं। ये होता है अल्फ़ा, ठीक है। उसके बाद है मेरे पास बीटा, बीटा के बाद गामा, जिसके बारे में आप लोग पहले से जानते हैं। उसके बाद आता है डेल्टा। डेल्टा में दो तरह का डेल्टा लिखते हैं, एक ये भी डेल्टा होता है और ये, ये भी डेल्टा होता है। ये जो डेल्टा है इसको हम लोग स्मॉल डेल्टा बोलते हैं, और जहाँ पे कैपिटल डेल्टा का जरूरत, जैसे हम लोग कर्सिव राइटिंग लिखते हैं तो एक ये हो गया क्या स्मॉल, और ये क्या हो गया कैपिटल। उसी तरह ये जो डेल्टा होता है इसको हम लोग बोलते हैं स्मॉल डेल्टा, और ये होता है मेरे पास कैपिटल डेल्टा। उसके बाद एप्सिलॉन इसको बोलते हैं। उसके बाद एटा है। एटा कैसे लिखते हैं हम लोग, तो जो एन लिखते हैं ना, नॉर्मल जो एन लिखते हैं स्मॉल राइटिंग में, इसी को बस थोड़ा सा हम लोग को इसको नीचे खींच देना है, बस ये हो गया हम लोग का एटा। उसके बाद थीटा, जिसका सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। देखिए आज तक थीटा जो हम लोग यूज़ करते थे ये भी कहाँ से आया हुआ है, ग्रीक से आया हुआ, ग्रीक अल्फ़ाबेट है।
उसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं आयोटा, ठीक है। आयोटा में हम लोग पढ़ेंगे, मैथमेटिक्स में ये बहुत ज़्यादा यूज़ है, physics में भी यूज़ है, केमिस्ट्री में भी ये सब का यूज़ है, ठीक है। उसके बाद कापा, कापा क्या होता है तो के ही रहता है लेकिन ऊपर वाला थोड़ा सा कर्व रहता है, ठीक, कैपिटल के की तरह लिखते हैं लेकिन ऊपर वाला क्या होता है थोड़ा सा कर्व रहता है। उसके बाद लेमडा, लेमडा जो होता है उल्टा वाई की तरह। उसके बाद म्यू, ये हम लोग मैग्नेटिज्म वगैरह में पढ़ने वाले हैं, फ्रिक्शन वगैरह में पढ़ने वाले हैं, ये इसका यूज़ देखेंगे। उसके बाद आता है न्यू, जो, जो फ्रिक्वेंसी के लिए डिनोट करते हैं हम लोग, जहाँ पे फ्रिक्वेंसी का यूज़ होता है वहाँ पे हम लोग न्यू लिखते हैं। उसके बाद पाई, पाई का भी आप लोग यूज़ करते हैं लेकिन आप लोगों को तो पता नहीं होगा ये भी कहाँ कि कौन सा अल्फ़ाबेट है, तो ग्रीक अल्फ़ाबेट। हम लोग का इंग्लिश का कोई वर्ड नहीं है कि पाई, जिसको हम लोग ट्वेंटी टू बाई सेवन लिखते हैं या फिर थ्री पॉइंट वन फोर लिखते हैं। एक्चुअली में ये कहाँ से आया हुआ है, ये भी ग्रीक से आया हुआ है। ये हो गया पाई। उसके बाद रॉ, फिर टाउ, टाउ कैसे लिखते हैं तो इसको सी को लिख के ऐसे लिख काट देते हैं, अलग अलग तरीका होता है जैसे आपको लिखना पसंद, ठीक है। उसके बाद आता है फाई, फाई में भी दो तरह का लिखा जाता है, एक होता है फाई कि हम लोग इसको ज़ीरो लिख के बीच से पेट काट देते हैं, या फिर क्या करते हैं तो एक ऐसे करके नीचे खींच देते हैं, तो ये दोनों का दोनों क्या है, तो ये दोनों का दोनों फाई है। उसके बाद नेक्स्ट वन है मेरे पास सिग्मा। सिग्मा में एक होता है सिक्स, थोड़ा सा टेढ़ा टाइप में होता है, थोड़ा सा स्लाइटली कर्व होता है, और ये होता है, ये भी एक सिग्मा होता है जिसको हम लोग समेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो ये होता है स्मॉल सिग्मा और ये होता है कैपिटल सिग्मा, याद रखिएगा। बहुत बच्चा बोलता है सर सिग्मा हम लोग पहले ही पढ़े हैं, फिर आप सिग्मा, इसको भी सिग्मा बोल रहे हैं, तो दोनों ही दोनों सिग्मा, लेकिन ये इसको हम लोग स्मॉल सिग्मा बोलते हैं और इसको कैपिटल सिग्मा, लेकिन बोलने में एक्चुअली हम लोग जब यूज़ करेंगे तो दोनों का दोनों सिग्मा ही होगा। ऐसा नहीं कि हम लोग इसको बोलेंगे स्मॉल सिग्मा है या कैपिटल सिग्मा, सिग्मा ही बोलेंगे, लेकिन आप लोग को नॉलेज होना चाहिए कि ये स्मॉल सिग्मा होता है और ये कैपिटल सिग्मा होता है। नेक्स्ट आता है मेरे पास काई। काई कैसे लिखते हैं तो एक्स की तरह लिखते हैं, बस इसको थोड़ा सा नीचे ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद है मेरे पास साई, उसके बाद लास्ट वन है मेरे पास ओमेगा। इसको हम लोग बोलते हैं स्मॉल ओमेगा होता है और ये होता है मेरे पास कैपिटल ओमेगा। ये स्मॉल ओमेगा और ये कैपिटल ओमेगा, दो तरह का ओमेगा होता है। क्लियर इतना? अब इसके बाद हम लोग देखेंगे मल्टीपल्स एंड सब मल्टीपल्स, तो नोट कर लिए जल्दी। देखिए अब हम लोग बात करने वाले हैं कुछ मल्टीप्लाई मल्टीप्लायर्स का। मल्टीप्लायर्स का मतलब क्या होता है कि जब आप लोग किसी यूनिट को डिनोट करते हैं या फिर क्वेश्चन में कहीं यूनिट रहता है या फिर कहीं किसी भी चीज़ को मेज़र करते हैं, तो वहाँ पे देखिए कभी हेक्टा लिखा रहता है, हेक्टामीटर, कहीं रहता है किलोमीटर, कहीं पेंटाग्राम, ये सब तुम लोग सुने होंगे। तो ये सब का मतलब क्या होता है, जब हम लोग क्वेश्चन बनाने बैठते हैं तब हमको होता है सर माइक्रो का मतलब कितना होता है, कितना वैल्यू होता है। अगर कहीं माइक्रो नहीं लिखा हुआ है, मान लो म्यू लिखा हुआ है, तो अब बोलेगा सर हमको याद नहीं आ रहा sir ten to power minus six होता है या ten to power minus nine होता है। कहीं लिखा हुआ है मान लो small F, sir small F का मतलब क्या होता है सर, सर याद नहीं आ रहा है सर, क्या होगा सर। तो उस समय तुम लोग को क्या करना होगा, उससे पहले यानी कि तुम लोग को ये सब चीज़ याद रखना होगा, जिसको हम लोग बोल रहे हैं मल्टीप्लायर्स। मल्टीप्लायर्स कैसा है तो प्रीफिक्स, प्रीफिक्स मतलब क्या होता है, उस यूनिट के पहले लगा रहेगा। जैसे किलोमीटर रहता है तो किलो में हम क्या लिखते हैं, हम के लिखते हैं, देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है के, तो के एम लिखते हैं, तो उसका मतलब कितना होता है तुमको पता है, ten to the power three होता है। उसी तरह से कुछ कुछ है जो कि हम लोग पढ़ने वाले हैं। एक तरफ हम लोग लिखा है मल्टीप्ला मल्टीपल, दूसरा लिखा है सब मल्टीपल।
मल्टीपल का मतलब क्या होता है, बढ़ेगा, ठीक है, और सब मल्टीपल मतलब क्या है, कम में, ठीक है। तो अब देखो इसको हम लोग कैसे बोल रहे हैं, कैसे डिनोट कर रहे हैं। सबसे पहला है मेरे पास फैक्टर, इधर लिखे हैं यानी कि वैल्यू लिख रहे हैं, प्रीफिक्स यानी कि किस लेटर से, किस वर्ड से हम लोग उसको डिनोट, किस वर्ड से बोलते हैं और उसका सिंबल किस वर्ड, किस लेटर से लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले ten to the power eighteen, इसको हम लोग बोलते हैं एक्सा, इसको लिखते हैं ई से। फिर ten to the power fifteen peta, P, capital P है, देखो इधर मैक्सिमम चीज कैपिटल में रहेगा। Ten to the power twelve tera, T, ten to power nine giga, G, ten to the power six mega, M, ten to power three kilo, K, ten to the power two hecto, H, ten to the power one deca, D A. जिसमें तुम लोग इस दो का तो यूज़ बहुत करते होगे, किलो और मेगा का, ये तो नॉर्मल हो गया, लेकिन बाकी के बारे में तुम लोग को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। तो अगर physics में कोई क्वेश्चन आएगा तो अब तुम लोग को ये प्रॉब्लम ना हो, इसलिए हम ये पूरा का पूरा लेक्चर बना रहे हैं। इस पूरे लेक्चर में तुम लोग को वो बेसिक चीज़ दिया जा रहा है जो न्यूमेरिकल्स बनाने के लिए बहुत हेल्प करता है। बच्चे हमेशा बोलते हैं कि सर मेरा न्यूमेरिकल्स हमसे नहीं बन रहा है। क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि आपको उसका बेसिक्स नहीं पता है। आपको ये नहीं पता है कि कहीं पीको लिखा रहेगा तो उसको हम कन्वर्ट कैसे करेंगे, उसका वैल्यू कितना होता है। आपको ये नहीं पता था कि हम थीटा किसको बोलते हैं, म्यू किसको बोलते हैं, फाई किसको बोलते हैं, साई किसको बोलते हैं। आगे कुछ और पढ़ने वाले हैं जिसको हम लोग कांस्टेंट बोल रहे हैं, आपको कांस्टेंट का वैल्यू नहीं याद रहता है। तो आज का लेक्चर में हम जितना पढ़ाने वाले हैं वो आपको याद कर जाना है, एकदम दिमाग में घुसा लेना है। बोला जाता है कि कोई चीज़ रट्टा नहीं मारना चाहिए, लेकिन मेरा पहला तरीका यही है कि आपको रट्टा मारना ही होगा, क्योंकि एक समझा हुआ बच्चा और रट्टा मारा हुआ बच्चा में दो तरह का अंतर होता है। टाइम मैनेजमेंट, तुम मान लो समझ के रखे हो, बहुत अच्छा बात है, ठीक है, तुम कोई किसी चीज़ को, किसी क्वेश्चन को, किसी डेरिवेशन को तुम आराम से समझ समझ के बना रहे हो, और बगल में एक बच्चा ऐसा है जो रट्टा मारा हुआ है, हालांकि वो भी समझा हुआ है, समझने के बाद रट्टा मारना चाहिए, ठीक है, हालांकि वो भी समझा हुआ है, लेकिन आप जब तक समझ समझ के लिखेंगे कि अच्छा एफ बराबर एम ए, ए के जगह हम लिखेंगे D V by D T, तब तक वो रट्टा मारा था वो वाला लिख चुका है, वो अगला क्वेश्चन का लास्ट में चला गया है। तो इस तरह से टाइम मैनेजमेंट होता है। तो आप लोग को क्या करना होगा, कुछ कुछ चीज़ को याद रखना होगा। जैसे आज का जो लेक्चर है इसमें सारा का सारा चीज़ आप लोग को याद रखने वाला चीज़ है, तो याद कर लीजिएगा ताकि आपको आगे फ्यूचर में, in future eleven twelfth, basically eleven twelfth में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो अब आते हैं हम सब मल्टीपल में। Sub multiple ten to the power minus eighteen, जिसको हम बोल रहे हैं एटो, यानी कि small A, ten to power minus fifteen, इसको बोलते हैं फेमटो, फेमटो है, ठीक है, एम होता है फेमटो। इसको हम लोग लिखते हैं स्मॉल एफ से, ten to the power minus twelve, pico P से ten to the power minus nine, nano N से ten to the power minus six, micro mu ten to the power minus three, milli M ten to the power minus two, centi C ten to the power minus one, deci D. ये इतना होता है। इसके अलावा कुछ हायर मल्टीपल्स है और कुछ लोअर मल्टीपल्स है, इसको भी आप लोग को जान के रखना है। हालांकि ये बहुत कम ही जगह यूज़ होता है, बहुत कम जगह यूज़ होता है, ठीक है। एक होता है ten to power twenty one, बहुत बड़ा क्वांटिटी है, ये होता है जेटा। ये होता है ten to power twenty four, ये होता है योटा। इसका यूज़ आप लोग देखे हुए हो। अगर आप लोग रोबोट मूवी देखे हो? तो अगर रोबोट मूवी देखे हो तो रोबोट मूवी में जो चिट्टी था उसका जो मेमोरी पावर था वो जेटा का टर्म में था। कोई भी जो रोबोट होता है जनरली उसको हम लोग जेटा का टर्म में करते हैं, करते हैं नहीं करते हैं वो अलग बात है, लेकिन जेटा का फॉर्म में वो था जो चिट्टी था, ठीक है। तो ये ten to power minus twenty one था उसका। और फिर होता है ten to power twenty four, इसका होता है योटा। उसी तरह अगर हम सब मल्टीपल में जाएंगे तो ten to power minus twenty one को बोलते हैं जेप्टो, और ten to power minus twenty four को बोलते हैं योक्टो, योक्टो, ठीक है। इतना आप लोग को याद रखना होगा। इसके आगे फिर हम लोग कुछ constants करने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट constants के बारे में, जो कि अगला दो साल में हम लोग को काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला है। ऐसे जितना हम लिस्ट बनाए हैं उसके अलावा भी काफ़ी का यूज़ होने वाला है, लेकिन जनरली किसी भी चैप्टर में ये सब टॉपिक्स जो है वो आते रहता है, तो इसलिए हम लोग ये जो है इतना टॉपिक है इसको हम लोग याद रखेंगे, अच्छी तरह से याद रखेंगे, क्योंकि इसका आगे चलने वाले चाहे वो केमिस्ट्री हो या फिर physics हो, दोनों में यूज़ होता है, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं क्या क्या constants है, किसका क्या वैल्यू होता है। सबसे पहला स्पीड ऑफ लाइट, इसके बारे में आप लोग पहले से पढ़े हुए हैं, जिसको हम लोग सी से लिखते हैं, जिसका वैल्यू होता है three into ten to power eight metre per second. Avogadro number जिसको हम लोग एन ए से लिखते हैं, ये होता है six point zero two two into ten to the power twenty three per mole. उसके बाद है चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, या इलेक्ट्रॉन भी हो सकता है प्रोटॉन भी, दोनों का चार्ज क्या होता है सेम होता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन का जब बात करेंगे तो minus one point six into ten to power minus nineteen होगा, जब प्रोटॉन का बात करेंगे तो plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb होगा। नेक्स्ट मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है तो nine point one into ten to power minus thirty one K G, जबकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास कितना होता है तो ये होता है one point six seven into ten to power minus twenty seven K G. लेकिन अगर हम थोड़ा सा डीपली जाएं तो पता क्या चलता है कि न्यूट्रॉन का जो मास होता है वो प्रोटॉन से ज़्यादा होता है। लेकिन हम यहाँ पे क्या पढ़ते हैं, दोनों का हम सेम पढ़ रहे हैं, तो सर बोलेगा सर कैसे आप ये भी बोल दिए और फिर ये भी लिख रहे हैं, मतलब दोनों का आप सेम भी लिख रहे हैं और फिर बोल रहे हैं नहीं इसका मास ज़्यादा होता है उसका मास कम होता है। तो होता क्या है कि one point six seven three, ठीक है, one point six seven five ये होता है इसका, ठीक है, एक का होता है, और दूसरे का होता है one point six seven three. तो ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस हम लोग नहीं देखते हैं, जिसके वजह से हम लोग मानते हैं कि ये जो तो दोनों का दोनों है जो अप्रोक्सीमेटली क्या है तो सेम है, इसलिए हम लोग ये लिख देते हैं। लेकिन जब हम लोग आगे फ्यूचर में कुछ काम करेंगे, कुछ वर्क करेंगे, लैब वगैरह में काम करना हो या फिर बहुत जहाँ पे एरर कम हो, उसके लिए हम लोग इसका एग्जैक्ट वैल्यू देखते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ये भी आप लोग पढ़े हुए हैं, स्मॉल जी से nine point eight metre पर, nine point eight metre per second square, जो किस किस के लिए होता है, केवल अर्थ सरफेस के लिए है। ये प्लेनेट टू प्लेनेट क्या करता है तो वेरी करता है, प्लेनेट टू प्लेनेट तो वेरी करता है, ये साथ में एक ही प्लेनेट पे यानी कि हम लोग अर्थ पे भी वेरी करता है, ठीक है। इंक्रीज करेंगे जब हाइट पे, हम लोग जब हाइट पे जाएंगे तो फिर जी का वैल्यू चेंज होगा, डेप्थ में जाएंगे तो जी का वैल्यू चेंज होगा, पोल पे वैल्यू कुछ और होगा, इक्वेटर पे वैल्यू कुछ और होगा। तो ये सब हम लोग पढ़ेंगे ग्रेविटेशन चैप्टर में, कैसे क्या वेरी करता है। हालांकि हम लोग बोल देते हैं कि 9.8 ही होगा हर जगह, लेकिन ये वेरी करता है। कैसे करता है वो हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे ग्रेविटेशनल, उसी में बात करेंगे। अगला है मेरे पास यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट। यहाँ आपको लिखा हुआ है क्या, यूनिवर्सल, यानी कि पूरे यूनिवर्स में हम लोग जिसका वैल्यू फिक्स है वो क्या है ग्रेविटेशनल के लिए, कैपिटल जी, जिसको हम बोल रहे हैं six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square per K G square, ठीक है। नेक्स्ट यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जिसको हम लोग आर से लिखते हैं, eight point three one four joule per mole per kelvin. Next one is Planck's constant, जिसको हम लोग स्मॉल एच से लिखते हैं, इसका होता है value six point six two six into ten to power minus thirty four joule second. इसके बाद आता है राइडबर्ग कांस्टेंट, जिसको हम आर से लिखते हैं, one point zero nine seven into ten to power seven per metre. कभी कभी इसको के से भी लिखा जाता है, इसलिए परेशान मत होइएगा। नेक्स्ट है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, जिसको हम लोग एप्सिलॉन नॉट से बोलते हैं। अभी हम थोड़ा देर पहले पढ़े थे कि इसको हम लोग बोलते हैं एप्सिलॉन, और एप्सिलॉन यहाँ पे जब इसको नॉट एक बिंदी लग जाता है, इसका मतलब होता है नॉट. नॉट का मतलब क्या होता है, फ्री स्पेस या फिर वैक्यूम, जहाँ पे पूरा वैक्यूम है, जहाँ पे कुछ नहीं है, उसके लिए फिक्स वैल्यू होता है। And permeability of free space, यानी कि ये भी फ्री स्पेस का बात करेंगे, ये होता है four pi into ten to power minus seven tesla metre per ampere. तो आज में हम लोग बेसिकली क्या देखें, पहला हम लोग देखें कि Greek अल्फ़ाबेट क्या क्या है जिसका हम लोग यूज़ करने वाले हैं अगला दो साल में। उसके बाद हम लोग देखें मल्टीप्लायर्स और सब मल्टीप्लायर्स, यानी कि प्रीफिक्स मल्टीप्लायर्स जिसको हम बोल रहे हैं। और फिर लास्ट वन हम लोग देखें इंपॉर्टेंट constants के बारे में। तो इतना आप लोगों को अच्छी तरह से पढ़ के रखना है। और हम बार बार बोल रहे हैं कि अभी अगला जो दस या फिर पाँच या फिर छः जो लेक्चर होने वाला है वो पूरा का पूरा आपको physics को मजबूत करने वाला है, तो इसलिए आप बने रहिए। और हाँ, लास्ट में फिर हम यही बोलेंगे कि यहाँ पे देखिए एक आने वाला है सब्सक्राइब का बटन, उसको ज़रूर दबा दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी भी कुछ ऐसे लोग हैं जो सब्सक्राइब नहीं करते हैं और हमारे वीडियोस को देखते हैं। तो आप वीडियोस देखते रहिए, फ़ायदा उठाइए, हम आप ही लोग के लिए बने हुए हैं, लेकिन सब्सक्राइब कर दीजिए, इससे आपको सारा अपडेट मिलता रहेगा। आगे आने वाले टाइम में बहुत अच्छा अच्छा नॉलेज नहीं मिलने वाला है आप लोगों को, कुछ हट हट के नॉलेज मिलेगा, ऐसा नॉलेज जो कि आपको बाकी किसी चैनल्स पर नहीं मिलने वाला है, ठीक है। कुछ साइंटिस्ट के बारे में, कुछ ऐसा ऐसा टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो कि आप सोचिए क्या सर ऐसा भी होता है। तो हम आगे आने वाले कुछ टाइम में ऐसा ही वीडियोस लाने वाले हैं। हमारे physics यानी कि हम लाने वाले हैं, केमिस्ट्री में भी सर ऐसे ही लाने वाले हैं। जितने साइंटिस्ट हैं वो क्या किए हैं, उनका ज़िंदगी क्या था, उनको पाँच मिनट में दो मिनट में शॉर्ट करके हम लोग आगे पेश करने वाले हैं। तो आप जुड़े रहिए, आने वाले टाइम में मज़ा आने वाला है। तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और comment जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों लोग तक शेयर कीजिए, क्योंकि ये इलेवेंथ हो या ट्वेल्थ हो सबके लिए इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर इसको एक बार देखिएगा। Thank you. फिर मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में, जिसमें हम लोग मैथमेटिकल टूल्स का कुछ कुछ टर्म स्टार्ट करने वाले हैं, जैसे function, trigonometric, calculus, graph and बहुत सारा चीज़। तो मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you, Tata.